तो आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ नाउन यानी नाउन के प्रकार। तो स्क्रीन पे आपको जो चित्र दिख रहा है उसके हिसाब से नाउन के पाँच प्रकार हैं। प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, मटीरियल और एब्स्ट्रैक्ट। तो चलिए इन प्रकारों के बारे में ध्यान से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम common noun के बारे में पढ़ते हैं। common noun को हिंदी में जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। अभी स्क्रीन पे आपको एक वाक्य दिख रहा है, Gopal is an honest boy, यानी गोपाल एक ईमानदार लड़का है। इसमें मैंने बॉय शब्द को हाईलाइट किया है। क्यों? देखते हैं आगे। अब दूसरा वाक्य, Fluffy my neighbour's dog wagged his tail, यानी फ्लफी जो मेरे पड़ोसी का कुत्ता है उसने अपनी पूंछ हिलाई। यहाँ पे टेल यानी पूंछ और नेबर यानी पड़ोसी। और तीसरे वाक्य में लिखा है, Rahul Dravid is a very humble person, यानी राहुल द्रविड़ काफी नम्र इंसान है। यहाँ पे हम्बल यानी नम्र और पर्सन यानी इंसान। तो पहले वाक्य में बॉय, दूसरे में डॉग और तीसरे में पर्सन, इन तीनों शब्दों को मैंने हाईलाइट किया है। क्यों? आप शायद समझ गए होंगे कि ये जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। अब कॉमन यानी आम, तो जातिवाचक संज्ञा यानी आम संज्ञा, तो यानी मैं कह रहा हूँ कि बॉय, डॉग और पर्सन आम संज्ञाएँ हैं। ऐसा क्यों? चलिए देखते हैं। पहले वाक्य में लिखा है Gopal is an honest boy. अब गोपाल शब्द किसी विशेष व्यक्ति का बोध करता है, लेकिन बॉय शब्द किसी विशेष व्यक्ति का बोध नहीं करता। बॉय काफी आम शब्द है। बॉय यानी लड़का, तो गोपाल भी लड़का है, अनिल भी लड़का है, अंकित भी लड़का है। वैसे ही दूसरे वाक्य में फ्लफी एक विशेष कुत्ते का बोध करता है, लेकिन डॉग काफी आम शब्द है, तो फ्लफी भी डॉग है, वैसे ही ब्रूनो भी डॉग है। और वैसे ही तीसरे वाक्य में पर्सन यानी इंसान काफी आम शब्द है। राहुल द्रविड़ इंसान है, सचिन तेंदुलकर इंसान है, मैं इंसान हूँ, आप इंसान हैं। तो अब आपको शायद समझ में आ गया होगा कि जातिवाचक संज्ञाएँ यानी आम संज्ञाएँ, तो कौन से शब्द जातिवाचक संज्ञा के कैटेगरी में मिलेंगे, ये आप शायद अब समझ पाएँगे। तो चलिए अब कुछ और उदाहरण देखते हैं। यहाँ लिखा है इंडिया इज माय कंट्री, यानी भारत मेरा देश है। तो यहाँ वापस कंट्री यानी देश काफी आम शब्द है। इंडिया भी कंट्री है, बांग्लादेश भी कंट्री है, अमेरिका भी कंट्री है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ लिखा है there is a very famous book titled Treasure Island यानी एक काफ़ी मशहूर बुक है जिसका नाम है ट्रेजर आइलैंड तो अब यहाँ वापस बुक यानी किताब एक आम शब्द है। बहुत सारी किताबें होती है, महाभारत एक किताब है, रामायण भी एक किताब है। और वैसे ही तारे ज़मीन पर is a very popular movie यानी तारे ज़मीन पर काफ़ी प्रचलित मूवी है। मूवी यानी फ़िल्म या हिंदी में कहूँ तो चलचित्र। तो यहाँ मूवी भी एक काफ़ी आम शब्द है। कितनी सारी पिक्चरें या मूवीज़ देखते हैं आप। तारे ज़मीन पर देख लो, चक दे इंडिया देख लो, वगैरह वगैरह। तो अब आपको शायद समझ में आ गया होगा कि common noun क्या होता है। लेकिन चलिए अब हम common noun की परिभाषा देखते हैं। तो common noun वह नाम जो एक वर्ग या एक प्रकार के विभिन्न व्यक्तियों या वस्तुओं को समान रूप से दिया जाता है। तो चलिए अब थोड़े और उदाहरण देख लेते हैं common noun के। तो बिल्डिंग्स यानी इमारतें, यह भी एक आम शब्द है। एलिफेंट यानी हाथी, यह भी एक आम शब्द है। एनिमल्स यानी जानवर, यह भी एक common noun है। अब आप शायद पूछोगे कि एलिफेंट तो एक विशेष जानवर है तो हमने उसको क्यों common noun कहा है? इसलिए क्योंकि एलिफेंट्स भी बहुत सारे होते हैं। एलिफेंट का अगर कुछ नाम हो, किसी एक एलिफेंट का, जैसे अगर आ, मेरे पास एक हाथी है और मैंने उसका नाम रख दिया मोती, तो जब मैं मोती कहूँगा तो मैं एक विशेष एलिफेंट की तरफ़ इशारा कर रहा हूँ। तो इसीलिए मोती एक common noun नहीं होगा, लेकिन एलिफेंट एक common noun होगा। और आखिरी उदाहरण, स्कूल यानी विद्यालय। यहाँ भी आप बोल सकते हैं कि स्कूल एक इमारत का विशेष रूप है, लेकिन स्कूल्स भी बहुत सारे होते हैं। तो अगर मैं स्कूल का नाम लूँ तो वो नाम common noun नहीं होगा, लेकिन स्कूल एक common noun है। तो चलिए अब नाउन के दूसरे प्रकार के बारे में जानते हैं, जो है proper noun. proper noun को हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा कहा जाता है। तो अब हम वापस वही तीन उदाहरण देखेंगे जो हमने पहले देखे थे, लेकिन यहाँ पे फर्क यह है कि पहले मैंने बॉय, डॉग और पर्सन को हाईलाइट किया था, लेकिन यहाँ पे गोपाल, फ्लफी और राहुल द्रविड़ को हाईलाइट किया है। क्यों? क्योंकि गोपाल एक विशेष व्यक्ति का नाम है, फ्लफी एक विशेष कुत्ते का नाम है, राहुल द्रविड़ एक विशेष व्यक्ति का नाम है। तो अब आपको शायद व्यक्तिवाचक और जातिवाचक संज्ञा में फर्क समझ में आ गया होगा। वैसे ही यहाँ पे इंडिया एक विशेष देश का नाम है, ट्रेजर आइलैंड एक विशेष किताब का नाम है और तारे जमीन पर एक विशेष मूवी का नाम है। तो अब चलिए अब हम proper noun की परिभाषा देखते हैं।
तो वह नाम जो किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान को दिया जाता है, उसे proper noun कहते हैं। तो चलिए कुछ और उदाहरण देख लेते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर, यह एक विशेष कवि है। एम्पायर स्टेट बिल्डिंग, यह एक विशेष इमारत है। मुंबई, यह एक विशेष शहर का नाम है। और पार्ले जी, यह एक विशेष बिस्किट का नाम है। तो शायद अब आपको proper noun अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे collective noun. collective noun को हिंदी में सामूहिक संज्ञा कहा जाता है या समूहवाचक संज्ञा। यहाँ आपको बाएँ तरफ़ जो चित्र दिख रहा है, उसे हम अंग्रेज़ी में कहेंगे बर्ड यानी पक्षी। और दाएँ तरफ़ जो दिख रहा है, उसे हम कहेंगे फ्लॉक ऑफ़ बर्ड्स यानी पक्षियों का झुंड। तो फ्लॉक एक ऐसा शब्द है जिससे हमें पता चलता है कि एक साथ बहुत सारे पक्षी है, यानी फ्लॉक समूह का बोध कर रहा है, इसीलिए फ्लॉक एक समूहवाचक संज्ञा है। वैसे ही नीचे लेफ़्ट साइड में जो चित्र है, उसे मैं कहूँगा सोल्जर यानी सैनिक, और राइट साइड में जो चित्र है, उसे मैं कहूँगा आर्मी ऑफ़ सोल्जर्स यानी सैनिकों की सेना। तो आर्मी वापस एक ऐसा शब्द है जिससे समूह का बोध होता है तो इसीलिए उसे समूहवाचक संज्ञा कहा जाता है। तो चलिए अब समूहवाचक संज्ञा की परिभाषा देखते हैं। तो collective noun का मतलब है किसी भी व्यक्ति या वस्तु के समूह को दिए जाने वाला नाम। तो चलिए अब कुछ उदाहरण देख लेते हैं। पहला उदाहरण फैमिली यानी परिवार। इससे एक लोगों के समूह का बोध होता है तो इसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। वैसे ही पार्टी ऑफ़ फ्रेंड्स यानी दोस्तों का समूह। तो पार्टी एक ऐसा शब्द है जिससे वापस लोगों के एक समूह का बोध होता है तो वापस यह भी एक समूहवाचक संज्ञा है। या क्राउड यानी भीड़, यह भी एक समूहवाचक संज्ञा है। बैंड ऑफ़ म्यूजिशियंस यानी संगीतकारों का बैंड, यहाँ बैंड से भी हमें पता चल रहा है कि एक साथ बहुत सारे संगीतकार है, तो यह भी एक समूहवाचक संज्ञा है। तो अब शायद आपको समूहवाचक संज्ञा के बारे में पता चल गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे मटीरियल नाउन। मटीरियल नाउन को हिंदी में द्रव्यवाचक संज्ञा कहा जाता है और मटीरियल नाउन का अर्थ है किसी भी पदार्थ का नाम। तो चलिए अब कुछ उदाहरण देखते हैं। तो पहला उदाहरण है कॉटन या रुई। कॉटन से हम कुछ चीजें बना सकते हैं जैसे कपड़े वगैरह। तो कॉटन एक पदार्थ हुआ, इसीलिए वह मटीरियल नाउन है। वैसे ही आयरन यानी लोहा, इससे भी हम बहुत सारी चीजें बना सकते हैं जैसे सिक्के, टेबल वगैरह।
वैसे ही गोल्ड यानी सोना, इससे हम जेवरात बनाते हैं तो यह भी एक पदार्थ हुआ, इसे मटेरियल नाउन कहते हैं। वैसे ही वुड यानी लकड़ी लकड़ी से तो लोगों के घर बन जाते हैं तो यह भी एक पदार्थ हुआ। और प्लास्टिक, आजकल की बहुत सारी चीजें प्लास्टिक से ही बनती है तो यह भी एक पदार्थ हुआ और इसलिए प्लास्टिक भी एक मटेरियल नाउन है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब नाउन का आखिरी प्रकार, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन को हिंदी में भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। तो आपको स्क्रीन पे तीन चित्र दिख रहे हैं। पहले चित्र में जो लड़का है वो काफी गुस्से में है, तो उससे क्रोध या एंगर का भाव प्रकट होता है। दूसरे चित्र के स्माइली से हैप्पीनेस या आनंद का भाव प्रकट होता है। और तीसरे चित्र में जो इंसान है वो काफी जोर जोर से हंस रहा है, तो उससे लाफ्टर या हंसी का भाव प्रकट होता है। तो एंगर, हैप्पीनेस, लाफ्टर, ये सब ऐसे शब्द है जिनसे कोई भाव प्रकट हो और इसीलिए इन्हें भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। तो याद रखिए कि भाववाचक संज्ञा को हम कभी छू या देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं।
तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन यानी भाववाचक संज्ञा का अर्थ है किसी भाव, गुण, दशा आदि का बोध कराने वाले शब्द। तो आप एब्स्ट्रैक्ट नाउन और इंटरजेक्शंस के बीच कंफ्यूज मत हो जाइएगा। इंटरजेक्शंस यानी विस्मयादि बोधक शब्द, जिनके बारे में हमने पिछले क्लास में पढ़ा था, वे ऐसे शब्द है जिससे किसी भाव को व्यक्त किया जाता है। तो अगर मैं बोलता हूँ हुर्रे, तो उससे खुशी का भाव व्यक्त होता है, लेकिन खुशी एक भाववाचक संज्ञा है, क्योंकि खुशी एक ऐसा शब्द है जिससे किसी भाव का बोध होता है। तो चलिए अब हम भाववाचक संज्ञा के कुछ उदाहरण देख लेते हैं।
तो पहला उदाहरण है पेन यानी दर्द, जो हम महसूस कर सकते हैं, देख या छू नहीं सकते। दूसरा उदाहरण है म्यूजिक यानी संगीत, उसे भी हम सुन सकते हैं लेकिन देख या छू नहीं सकते। तीसरा उदाहरण है ग्रोथ यानी विकास, तो वो भी एक ऐसी चीज है जो हम महसूस करते हैं। और चौथा उदाहरण है चाइल्डहुड यानी बचपन, यह एक दशा है, इसलिए यह भी एक भाववाचक संज्ञा है।